अस्सलाम वालेकुम। लास्ट वीडियो में मैंने आपको पीसीआर की कैलकुलेशन बताई थी कि ऑप्टिमाइजेशन बैच के लिए आपने कैसे कैलकुलेशन करनी है, और हमने वो आ, जो कैलकुलेशन है अपने साथ रखनी है और इसको अब हमने यूज़ करते हुए अपना रिएक्शन कंप्लीट करना। तो इसमें जो हमने मैंने आपको during calculation used kit show की थी, लेकिन वहाँ पर मैंने आपको प्राइमर शो नहीं किए थे। उसका रीज़न ये था कि प्राइमर को हम टेम्परेचर सेंसिटिव होते हैं, उसको हम बाहर नहीं रख सकते, उसकी एफिशिएंसी ख़राब होती है, तो उस इसलिए हमने उसको आ, उस वीडियो में नहीं शो किया। लेकिन ये सब चीज़ें मैं अब आपको इस वीडियो में शो करूँगी। तो हमारे पास प्राइमर सारी रिक्वायर्ड चीज़ें हैं, प्राइमर, उसकी डाइल्यूशन और जो किट हम यूज़ कर रहे हैं थर्मो साइंटिफिक की, इसको हम थर्मो साइंटिफिक की जो किट है ये मैं आपको ऑलरेडी इसी के अकॉर्डिंग हमने सारी कैलकुलेशन की, आ, सारे हमारे पास सारा जो रफ़ वर्क है, हमारा जो होमवर्क है वो कंप्लीट है। अब जस्ट हमने इस सारी चीज़ों को पीसीआर जस्ट अब आ, इसका सारा रिएक्शन कंप्लीट करना है और हम इसको स्टार्टअप करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये चीज़ इंश्योर करनी है कि हम ज़्यादा टाइम ना दें, अदरवाइज़ जितने भी हमारे रिएजेंट्स हैं इनकी एफिशिएंसी जो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर सेंसिटिव हैं, जिसमें टैक है और हमारे प्राइमर हैं, इनकी एफिशिएंसी लूज़ हो जाती है। तो इसलिए हम कोशिश ये करेंगे कि हम अपने रिएक्शन को बहुत जल्दी और कम टाइम में मैनेज करें। होमवर्क हमारा कंप्लीट है, हम अब अपना रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, जो लास्ट वीडियो में नहीं दिखा सकी, वो ये प्राइमर। जब हमारे पास कंपनी से प्राइमर ऑर्डर होकर आता है तो वो अभी इसमें लिक्विड है, उसमें लिक्विड नहीं होता, पाउडर फॉर्म में होता है, लाइफोलाइज्ड इसको कहते हैं, लाइफोलाइज्ड फॉर्म में होता है। यहाँ पर आपका मेंशन है कि आपने इसके अंदर तीन सौ माइक्रोलीटर वॉल्यूम ऐड करना है। इसी तरह सिमिलरली आपका इधर मेंशन है कि इसका अनीलिंग टेम्परेचर टी एम इसका क्या है, जो कि छप्पन पॉइंट चार है। अब जब हम तीन सौ माइक्रोलीटर वॉल्यूम इसके अंदर ऐड करेंगे तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन बनेगी हंड्रेड माइक्रोमोलर। अब ये हंड्रेड माइक्रोमोलर हमारे पास रिकॉन्स्टिट्यूट करने के बाद इसकी कॉन्सेंट्रेशन बनती है। अब इसकी हमने डाइल्यूशन बना ली है, जैसे कि हम ऑलरेडी कैलकुलेशन कर चुके हैं। अब ये डाइल्यूशन टेन माइक्रोमोलर की है। यहाँ पर ये बात मैं मेंशन ज़रूर करूँगी कि जब भी आप डाइल्यूशन बनाएं, आपने बहुत क्लियरली एपेंडॉफ को लेबल करना, आपकी राइटिंग क्लियर होनी चाहिए और राइटिंग की डायरेक्शन आप इस तरह से रखें कि आप कम्प्लीटली अपना लिख सकें और उसके ऊपर आप अपनी कॉन्सेंट्रेशन ज़रूर मेंशन करें। जैसे इसमें हमारी टेन माइक्रो मोलर हमारी कॉन्सेंट्रेशन है, आप इसकी साइड पे हर एपेंड ऑफ के साइड पर एक थोड़ा सा वर्किंग राइटिंग स्पेस होता है, आप उसको यूज़ करें। उसमें आप प्राइमर का नाम, आप उसकी कॉन्सेंट्रेशन, आप उसका डेट, ताकि आपको पता हो कि आपके रिएजेंट कब से प्रिपेयर्ड हुए। तो दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैं टैक एंजाइम है, तो ये दो चीज़ें हम अंदर इसको माइनस ट्वेंटी पे स्टोर करेंगे जब तक हमारा सारा रिएक्शन कंप्लीट होगा। प्राइमर और टैक मैंने माइनस ट्वेंटी पे स्टोर कर दिए। हमारे पास ये D N T Ps mix है, आ, इसकी कैलकुलेशन मैंने आपको दिखाई थी। So ten milli molar one M L का D N T Ps mix हमारे पास है, magnesium chloride, Taq buffer, K C L combination वाला। अब ये सब चीज़ें हमारे पास हैं और जो टेम्परेचर सेंसिटिव चीज़ें हैं वो मैंने माइनस ट्वेंटी पे स्टोर कर दी हैं। ये आइस पैक होते हैं, आप पी सी आर करते हुए इन आइस पैक का यूज़ करते हैं क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारा किसी भी वजह से हमारा पी सी आर आपका रिएक्शन पूरा ख़राब हो। इसमें हमें सबसे बड़ा जो हर्डल है हमारे लिए वो है न्यूक्लियेजेस। आपका जो डी एन ए है, आपके न्यूक्लियेजेस आपके डी एन ए को चॉप ऑफ कर सकते हैं, डिग्रेड कर सकते हैं, आपके प्राइमर्स की एफिशिएंसी को लूज़ कर सकते हैं। डी एन ए अगर डबल स्ट्रैंड, आपके डी एन ए के डबल स्ट्रैंड अगर सेपरेट हो जाए तो आप उसको डीनेचुरेशन कहते हैं। वो डी एन ए आपके लिए आप उसको यूज़ कर सकते हैं, वो आपके लिए ख़राब नहीं है, वो डिग्रेड नहीं है। आपके लिए जो प्रॉब्लम है वो degraded D N A. Degraded D N A वो होता है जिसके डी एन ए की बैकबोन, जो शुगर फॉस्फेट बोन बैकबोन है, अगर वो चॉप ऑफ हो जाए तो आपका डी एन ए डिग्रेड हो जाता है। तो जो न्यूक्लियेजेस हैं वो क्या करते हैं कि वो डी एन ए की बैकबोन को हिट करते हैं, उसको टारगेट करते हैं और उसको चॉप ऑफ कर देते हैं। एज अ रिजल्ट आपका डी एन ए डिग्रेड हो जाता है। डिग्रेडेड डी एन ए आपके किसी काम का नहीं होता, आप उस पर पी सी आर नहीं लगा सकते। अगर बहुत ज़्यादा, अगर माइल्ड डिग्रेडेशन है फिर भी चल सकता है। तो अब यहाँ पर हमारे लिए जो सबसे बड़ा जो हमारे लिए इनहिबिटर है वो न्यूक्लियेजेस है। इस इसके लिए हमने सबसे पहले अपने इस पूरे टेबल को आपने बहुत अच्छे से स्टेरिलाइज़ किया होता है, स्पिरिट से आप इसको क्लियर करते हैं, स्टेरिलाइज़ करते हैं। आपने जो चीज़ें यूज़ करनी है इधर, आपके टिप्स, आपकी एपेंड ऑफ ट्यूब्स, आपके जो भी चीज़ें, आप पी सी आर ट्यूब्स, आपके रैक, हर चीज़ ऑटोक्लेव होनी चाहिए, स्टेरिलाइज होनी चाहिए। और आप जिस जगह काम करें इस जगह कोई ऐसा काम नहीं करें जो जिसके इटसेल्फ वो हमारे पी सी आर के लिए कंटेमिनेशन का बायस बने। अब ये आइस पैक है, आप अपना जो है टेम्परेचर सेंसिटिव सारी आप रिएजेंट्स यूज़ कर रहे हैं तो आपने कोशिश ये करनी है कि इसको आइस पैक के ऊपर रखें। अब हम स्टार्ट करेंगे। हमारे पास सारी कैलकुलेशन है, तो सबसे पहले हम इसमें डी एन ए ऐड करेंगे। डी एन ए टेम्पलेट, बहुत अच्छा डी एन ए है ये, इसकी रेशियो वन पॉइंट एट है, क्वांटिटी भी इसकी अच्छी है। तो सबसे पहले हम इसमें डी एन ए ऐड करेंगे। आपने कोशिश ये करनी है कि आपका जो डी एन ए है वो वॉल को टच करे, क्योंकि आपका वॉल्यूम बहुत कम है और अगर आप <clears throat> से अगर आप उसको नीचे करते हैं सम टाइम आपको स्किपिंग के चांसेस होते हैं, आपको लग रहा होता है कि आपका डी एन ए है, आपने ऐड कर दिया है, लेकिन ऐसे नहीं होता। अब हम कॉकटेल बनाएंगे। हमारे पास सबसे पहले हम टैक बफर ऐड करेंगे। आपके पास सारी कैलकुलेशन होती है, आप कैलकुलेशन टेबल वर्क आप करके फिर लैब में आए। आपने टैक बफर ऐड कर दिया। आपका सेकंड इंग्रेडिएंट है जो आपका मैग्नीशियम क्लोराइड। थर्ड आपका D N T Ps mix आपका जाएगा two point eight. Taq enzyme next, लेकिन मैं टैक एंजाइम को बिल्कुल एंड पर डालती हूँ। अब हमारा प्राइमर, ये हमारा टैक एंजाइम और प्राइमर, मैं प्राइमर ऐड करूँगी फॉरवर्ड और रिवर्स। एम्पलीफिकेशन के लिए आप पेयर्ड प्राइमर यूज़ करते हैं, फॉरवर्ड एंड रिवर्स। <clears throat> अब आप टैक ऐड करेंगे। अब एंड पर मैं पीसीआर वाटर ऐड कर रही हूँ। आप ग्रेडियंट वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, आप डबल स्टेरिलाइज्ड ग्रेडियंट वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस कॉकटेल में डी एन ए के अलावा <clears throat> सारी चीज़ें, हमारे पास डी एन ए है वन पॉइंट फाइव और हमारे पास कॉकटेल है और हमें टोटल वॉल्यूम चाहिए ten microlitre. So one point five के अंदर आप एट पॉइंट फाइव माइक्रोलीटर आप ऐड करेंगे कॉकटेल, तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा टेन। आप ये कोशिश ये करें कि जो आपका डी एन ए टेम्पलेट है आप उसके ऊपर आप अब कॉकटेल को फ्लो करें। अब डी एन ए इसमें बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। सम टाइम ऐसे होता है कि आपका डी एन ए ऊपर ही रह जाता है और आपका कॉकटेल नीचे होता है। अब डी एन ए और कॉकटेल मिक्स ही नहीं है। तो जब वो मिक्स नहीं है तो डेफिनेटली आपका रिएक्शन तो फेल फेलियर ही होगा। आपने कॉकटेल जब आप ऐड कर चुके होते हैं, आपका डी एन ए है, तो उसके बाद आपने इसको बहुत थोड़ा सा टैप करना है ताकि दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। अगर आपका डी एन ए आपके कॉकटेल के साथ मिक्स नहीं है तो आपका रिएक्शन नहीं होगा कंप्लीट, पॉलीमराइजेशन नहीं होगी। डी एन ए टेम्पलेट ही नहीं है तो किस चीज़ की पॉलीमराइजेशन होगी, कौन सा रीजन एम्पलीफाई होगा। तो इसलिए आपने ये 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 गलती नहीं करनी कि आपका डी एन ए तो वॉल के साथ टच है और आपका कॉकटेल उसके साथ मिक्स नहीं हुआ हुआ। तो आपने इसके बाद इनको क्लोज़ करना है, हल्का सा टैप करना है ताकि दोनों चीज़ें। आपने इसकी ट्यूब्स की लेबलिंग इस तरह से करनी है कि आपके जो ओपनिंग एंड है वो आपकी तरफ हो और जो क्लोजिंग एंड जो दूसरी साइड है वो आपके ऑपोजिट फेस करती हो। जैसे फॉर एग्जांपल <clears throat> इसका रीज़न ये होता है कि सम टाइम जैसे ये सिक्स है, अगर आप इस चीज़ का ध्यान नहीं रखेंगे, आप एक स्पेसिफिक पैटर्न अपना नहीं बनाएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये सिक्स है या नाइन है। तो जब आपको पता होगा कि आपकी लिखने की डायरेक्शन इस तरह से है तो आप उसको सिक्स ही रीड करेंगे, अदरवाइज़ आप सिक्स और नाइन में कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आपने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। यहाँ पे हमारा इनिशियल डीनेचुरेशन टेम्परेचर है, ये हमारा एनीलिंग टेम्परेचर है जिसको हमने ग्रेडियंट किया हुआ है। लाइक इसमें हम रेंज सेलेक्ट कर रहे हैं कि forty seven to fifty six degree centigrade तक आपने टेम्परेचर रेंज रखनी है। ये हमारी एक्सटेंशन है और ये फाइनल एक्सटेंशन है, ठीक। तो इसमें हम जो रेंज दे रहे हैं वो है forty seven to fifty six, तो ये हमारी रेंज होगी <clears throat> उस, और ये ऊपर हमारे कॉलम्स हैं। नाइन्टी सिक्स वेल प्लेट। ये जो सारी ट्यूब्स हैं ये हम बैलेंसिंग के लिए रख लें और अब इसमें हम अपना फाइनल प्रोडक्ट ऐड करेंगे। <clears throat> ये टेन माइक्रोलीटर का, हर कॉलम में डिफरेंट टेम्परेचर है वो टेम्परेचर हम हर कॉलम में ख़ुद से स्पेसिफाई नहीं कर सकते कि आपने इस कॉलम में आपका ये टेम्परेचर होगा, इस कॉलम में आपका ये टेम्परेचर होगा। हमने जस्ट रेंज दी हुई है forty seven to fifty six. Forty seven इसका इनिशियल टेम्परेचर होगा, फर्स्ट कॉलम यहाँ से स्टार्ट होता है, एंड इसका होगा फिफ्टी सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड। वो इसको ख़ुद इक्विमोलर रेशो में उसको एडजस्ट कर लेगा। आपने अगर आप इसमें से देख भी सकते हैं कि आपका आ, किस कॉलम में कौन कौन सा टेम्परेचर है, आप इसके ग्रेडियंट कैलकुलेटर से देख सकते हैं। लोएस्ट टेम्परेचर आपका फोर्टी सिक्स, हाईएस्ट टेम्परेचर आपका फिफ्टी सिक्स, और आप <clears throat> अगर ये देखें तो ये हर कॉलम में आपको रिस्पेक्टिव टेम्परेचर बता रहा है, फोर्टी सेवन लास्ट में आपका फिफ्टी सिक्स। तो <clears throat> और हम पूरे एक सैंपल को हमने बारह टेम्परेचर पर हमने लगा रहे। आपने बैलेंस करने के बाद अब आपने इसको क्लोज करना है, आपने लिड को बहुत अच्छे से टाइट करना है और उसके बाद जो प्रोग्राम आपने सेलेक्ट किया हुआ था, सेट किया हुआ था, आप उसको रन कर देंगे। इसकी सेटिंग कैसे करनी है ये मैंने आपको ऑलरेडी लास्ट एक वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि आपने पीसीआर की प्रोफाइलिंग कैसे कर देनी है। तो हमारा जो है पीसीआर स्टार्ट हो गया, हमारा ऑप्टिमाइजेशन बैच कंप्लीट हो चुका है, हमने उसको रिएक्शन हमने लगा दिया और इंशाअल्लाह ताला फिर हम इसमें नेक्स्ट देखेंगे कि हमारा किस टेम्परेचर पे एम्पलीफाई होता है और फिर हम उसके पर नेक्स्ट फाइनल बैच की तरफ मूव ऑन करेंगे। Thank you.